पांच वर्ष की उम्र तक टिकट लिया जाता है और वो बच्चा पांच वर्ष का रहा होगा, छह वर्ष का रहा होगा। जब टीटी ने पूछा उनके माता पिता को, भैया इस बच्चे का टिकट, उसके माता पिता ने बताया कि इसकी उम्र साढ़े चार साल है। लेकिन वो बच्चा बड़ा मजेदार, उसने कहा, टीटी को ही बोला उसने, नहीं अंकल मेरी उम्र छह साल है, मम्मी पापा झूठ बोल रहे हैं। वो रोकना चाहते थे माता पिता उस बच्चे को, लेकिन वो नहीं रुका। उसको आश्चर्य लग रहा था कि मम्मी पापा झूठ क्यों बोल रहे हैं। और उस बच्चे ने एक बड़ी मजेदार बात बोली, उन्होंने कहा मम्मी तुमने ही तो बोला था झूठ नहीं बोलना चाहिए। उस बच्चे का स्वभाव है, मूल स्वभाव सत्य है, लेकिन हम बाहर से असत्य ओढ़ लेते हैं। हमारा मूल स्वभाव ईमानदारी है, बाहर से बेईमानी ओढ़ लेते हैं। बेईमान आदमी को भी उसकी अंतरात्मा कभी स्वीकार नहीं करती। अंदर से उसको लगता है कि हमने बेईमानी की है। ऐसा स्वभाव इस जीवात्मा का। अजामिल बहुत सुंदर ये ब्रह्मचारी था, अपने गुरु की सेवा करता बहुत ईमानदारी से, माता पिता की सेवा करता। उसका विवाह हुआ, बहुत सुंदर उनकी धर्मपत्नी थी, इतना सुंदर। लेकिन एक दिन फूलों का चयन करने के लिए एक बगीचा में गया और उस बगीचा में उसको एक वेश्या मिली, नारायण कुसंग मिला। और उसके बाद उस वेश्या के जाल में ऐसा फंसा वो अजामिल, वो वेश्या के साथ रहने लगा। उन्होंने अपने पत्नी का त्याग कर दिया, माता पिता का त्याग कर दिया, अपने गुरु का भी त्याग कर दिया।
आदमी दूसरों से बहुत कुछ सीख भी सकता है, जीवन के निर्माण की बहुत सारी कलाएं सीख सकता है और अपने जीवन को मिटाने वाली बातें भी सीख सकता है। सावधान होकर चलने की जरूरत नहीं। इस संसार में बहुत सारी फिसलन है, बहुत जगह पर फिसलन, आप कहां पर गिर जाए, कहां पर पैर फिसले, कोई ठिकाना नहीं है। कीचड़ में हाथ डालकर धोने की अपेक्षा कीचड़ में हाथ नहीं डालना ही श्रेष्ठ है। गिरकर उठने की अपेक्षा नहीं गिरना ही श्रेष्ठ है। और उसमें भी गिरने के बाद भी उठना, यह हमारे जीवन की बहुत बड़ी बहादुरी है। जीवन में कमियां आने के बाद भी उन कमियों से जीवन को उठाना और अच्छे मार्ग पर चलना ये बहुत बड़ी बहादुरी है। और जो लोग अपने जीवन भर कमियों में पड़े रहते नारायण, सड़े जाते हैं, वो तो नारकीय जीव हैं, नारकीय जीव। आदमी को अपनी कमियों को झाड़ लेना चाहिए। जैसे आप कचरा झाड़ देते हो ना, ऐसे झाड़ देना चाहिए, दिमाग को झाड़ देना चाहिए। सावधानी से चलने की जरूरत है। मैंने आपको कहा, मैं अमरनाथ की यात्रा में गया था, बहुत लंबी यात्रा थी। हमारे अरविंद महाराज जी भी थे, इंदौर के हमारे बड़े प्रिय भक्त हैं प्रदीप अग्रवाल जी, उनका पूरा परिवार साथ था। जब हम जाने लगे तो रास्ते में मेरा घोड़ा बीमार पड़ गया, मैंने घोड़े को छोड़ा और जब जाने लगा मैं, जाते जाते बहुत छोटी सी संकरी गली की तरह रास्ता और एकदम पैर फिसल गया मेरा। पैर फिसलने के बाद मालूम पड़ा ये तो बर्फ है और मैं जमीन समझकर चल रहा था, थोड़ा कीचड़ था उसके ऊपर, बहुत तेजी से स्लिप हुआ मैं। तुरंत अपने डंडे को संभाला और बैलेंस लेके आगे बढ़ा। मैं सोच रहा था मेरा पूरा ध्यान रास्ते पर ना होता तो मैं फिसल जाता। और वो ऐसी खाई थी कि नीचे गिरने के बाद मालूम ही नहीं पड़ता कि वो कहाँ गिरे कहाँ गिरे, मालूम नहीं पड़ता वो गिरे कहाँ।
सावधान होकर चलने की जरूरत है। आप रास्ते में चल भी रहे हैं तो सावधानी से चले, आंखों से धोखा न खाए, कानों से धोखा न खाए। अजामिल संभल नहीं पाया नारायण, और उसका परिणाम ये हुआ, पतन हो गया उसका। दस बच्चे पैदा हुए उससे। उन्होंने जीवन में बाद में कोई अच्छा कर्म नहीं किया। उन्होंने ब्रह्मचर्य अवस्था में वेश्या के दुष्ट संग के पहले जो उन्होंने अच्छा कर्म किया था वही अच्छा कर्म उसके जीवन में था। बाद में कोई अच्छा कर्म नहीं हुआ। मृत्यु का समय आ गया। आदमी अपने कर्मों से ही भयभीत रहता है। चोर जब चोरी करता है ना, उसको बहुत जल्दी पुलिस पकड़ लेती है। अभी अपने यहां बैठे हो पचास सौ हजार लोग, उसमें चोर भी बैठा हो, पुलिस आके यहां खड़ी हो जाए और पुलिस उस चोर को पकड़ लेगी। वो जाकर के कॉलर पकड़ लेगी, यही चोर है। क्यों? क्योंकि चोर के मन में वो भय रहता है, पुलिस से भय रहता है। उसकी हमेशा आंखें नीची रहती है, पुलिस को देखते उसकी लंबी सांस चलने लगती है, वो भयभीत होता। बहुत कितना भी बाहर से ऐसा लगे कि बिल्कुल भयभीत नहीं है, कितना भी आंखें बंद करके यूं बैठे रहे, उसका हृदय धक धक करेगा, श्वास तेजी से चलेगी, आंखें मिचमिचाएगी, वो डरा हुआ रहेगा। उसको लगेगा कि उठ कर जाऊं क्या, उठ के जाऊं क्या, क्योंकि पुलिस आ गई है। और उसके लक्षणों से ही वो पुलिस पकड़ लेती है। आप यदि अपराधी हैं तो आपकी आंखें नीची हैं, हाँ, आप क्या करोगे? अपराधी हैं तो आपकी आंखें नीची रहेगी। आदमी का कर्म ही आदमी को डराता है। आपके अंदर अच्छाइयां हैं तो आप दुनिया से नहीं डरोगे, मृत्यु से भी नहीं डरोगे। मरने का समय आ गया नारायण, लेकिन मृत्यु के समय जीवन में जो उन्होंने संध्या वंदन गायत्री की थी, उसका पुण्य था, गुरु की कृपा थी, माता पिता की कृपा थी, वो पुण्य भी उस क्षण काम आया। हमारे जीवन के पतन के क्षण में, दुख के क्षण में हमारे गुरु की कृपा बीच में आ जाती है, माता पिता की कृपा बीच में आ जाती है, और वो गिरे हुए को हाथ लगाकर उठाने का प्रयत्न करते हैं।
अब तो इतना बड़ा पतन नारायण, अब मरनासन, अब मरेगा, अब मरेगा। और उसी समय यम के दूत उसको ले जाने के लिए आए। आज तक आपने कभी सुना बहुत बड़ा दुष्ट दुरात्मा कई लोगों को मारा पीटा, लेकिन उसको लेने के लिए यम के दूत आए और उसको ले गए। पहली बात तो ले जाने वाले को ही मालूम नहीं पड़ता कि मेरे को कौन ले जा रहा है। आपको कौन ले जाता है या आपको भी मालूम नहीं पड़ता है। पड़ता है यम के दूत ले गए कि वो विष्णु के दूत ले गए, ये किसी को मालूम नहीं पड़ता है। और आपको मालूम पड़ रहा है कि यहाँ यम के दूत आके मेरे को ले जा रहे हैं, इसका मतलब कि कोई कृपा है वहां, वहां पर कोई विशेष चीज है जिसके कारण उसको मालूम पड़ रहा है मेरे को यम के दूत ले जा रहे। बड़े भयंकर नंग धड़ंग हाथ में शस्त्र लेकर खड़े हो गए और उसको रस्सी से बांध के शरीर से खींच रहे हैं। उन्होंने देखा, ये सबको मालूम नहीं पड़ता है। और उसको मालूम पड़ा मतलब कि उन्होंने जो युवावस्था में साधना की थी, गुरु की सेवा की थी, माता पिता की सेवा की थी, वो पुण्य वहां पर प्रकट हुआ और उस पुण्य के प्रभाव से उसको मालूम पड़ा कि मेरे को कोई खींच रहा है। बड़ा भयभीत हुआ, वो भयंकर भयभीत हो गया। भयभीत होकर के अपनी रक्षा के लिए वो पुकारना चाहता था। किसको पुकारो आप? वो समझ गया कि मेरे को बचाने वाला कोई नहीं है, मेरी पत्नी न बच्चे। उसके एक बच्चे का नाम था नारायण। नारायण बच्चा छोटा सा था, याद आ गई बच्चे की नारायण। लेकिन उसको ये भी मालूम था कि ये बच्चा क्या बचाएगा मेरे को, हा? और उस समय उसको भगवान की याद आ गई। माता पिता गुरु और भगवान की कृपा से ही उस मरणासन्न अवस्था में उसको भगवान की याद आ गई। और उन्होंने बहुत प्राणों से, जैसे प्राण निकल रहे हो आपके, उस समय आप कैसे भगवान को पुकारते हो, या आपके बच्चे के ऊपर कोई कष्ट आए, या मनुष्य अचानक सांप आ गया आपके सामने, बच्चे के सामने, वो बच्चा कैसा बिलबिलाते हो, भयभीत होके पुकारता है वो, आहा। ऐसे उन्होंने परमात्मा को पुकारा, नारायण नारायण, ओहो हो हो। उन्होंने प्राणों से पुकारा, प्राणों से। मालूम है मां को, मेरा बच्चा भूख से पुकार रहा है या शरारत से पुकार रहा है। मां को मालूम है जब भूख से बच्चा रोता है ना तो उसकी पुकार कुछ, रोना कुछ अलग होता है, और शरारत से रोना उसका कुछ अलग होता है। और उस समय मां उसको उठा लेती, छाती में लगा देती है। भगवान ने इशारा कर दिया। एक बार भगवान को पुकारा उन्होंने प्राणों से, और वो पुकार अजामिल की परमेश्वर तक पहुंच गई। और भगवान के दूत नारायण वो कालातीत हैं, देशातीत हैं, जहां चाहे वहां वो प्रकट हो सकते हैं। वहां पर पहुंच गए और उन्होंने कहा यम के दूतों को, यहां तुम क्या करने के लिए आए हो? भगा दिया उनको और उनकी उन्होंने रक्षा की। नारायण यम के दूतों को ले नहीं जाने दिया। और उन्होंने कहा कि भैया इन्होंने तो भगवान का नाम लिया है। यम के दूतों ने कहा ये तो एक ही बार तो नाम लिया है नारायण, और दूसरा नाम लेने के पहले तुम पहुंच गए हैं। एक बार उन्होंने नाम लिया नारायण, अब वो दोबारा लेना चाहता था, उतने में भगव, भगवान के दूत पहुंच गए। कितना तेजी से पहुंच गए होंगे आप कल्पना कर सकते हो। भगवान के दूतों ने कहा कि इन्होंने प्राणों से लिया, प्राणों से, अहो ऐसा पुकारा, एक पुकार में ही हमको आना पड़ा। अजामिल ने देखा, ओहो हो, सारा भय नारायण दूर हो गया अजामिल का, बचाने वाले आ गए। कौन है ये? श्याम वर्ण है, चतुर्भुज मालूम पड़ रहे हैं भगवान की तरह। वो कुछ बातचीत करना चाहते थे, पूछना चाहते थे कि आप कौन हैं।
जानना चाहता था नारायण, लेकिन भगवान के दूतों ने उनसे बातचीत नहीं की क्योंकि उतना पुण्य नहीं था उसका। बचा लिया और भगवान के दूत वहां से चले गए। बोलिए सच्चिदानंद भगवान की,
जय हो।
सच्चिदानंद भगवान।
भगवान की जय हो।
इस अजामिल उपाख्यान के द्वारा आपको समझ में आता है बहुत महत्वपूर्ण नारायण भगवान का नामस्मरण और नामस्मरण जिस विधा से ले रहे हैं, आप जिस विधा से ले रहे हैं ना, वो विधा बहुत महत्वपूर्ण होती है। आप ध्यान करते हैं, ध्यान करने की विधा क्या है? आप गा रहे हैं, गाने की विधा क्या है? वो विधा ही आपको महत्वपूर्ण बना देती है। उन्होंने तरीके से लिया, भगवान के तरीके को सीखा भी नहीं था उन्होंने। संयोगवशात वो माता पिता की कृपा, भगवान की कृपा हुई और उन्होंने नाम लिया प्राणों से। इसलिए आप जो भी साधना करते हैं, उस साधना के साथ आपके प्राण जुड़े हुए हो, आपका मन जुड़ा हुआ हो। मन मना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। भगवान ने कहा कि तुम्हारा मन मेरा मन हो जाए। बहुत गहरी बात बोली भगवान ने, तुम्हारा मन मेरा मन हो जाए। आप भगवान के मन के साथ अपना मन जोड़ दे। भगवान के नाम का स्मरण जब करने लग जाए तो मंत्र और मन एक हो जाए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप वो जप करते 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 आपका मन और आपका मंत्र एक हो जाए। नारायण, मंत्र और मन एक हो जाए तो समझना चाहिए कि हमने मन को भगवान को दे दिया। अब भगवान का मन और आपका मन एक हो गया समझो।
इसलिए आपको बहुत तन्मयता से अपनी साधना कर लेनी चाहिए। कल आप लोगों ने सुना, भगवान के महान भक्त ध्रुव जी महाराज जी ने, जिनकी उम्र केवल पांच वर्ष की है, और पांच वर्ष की उम्र में उन्होंने परमात्मा को पा लिया। हम जीवन भर भगवान का भजन करते, लेकिन कभी कोई झांकी नहीं मिलती है। और उन्होंने केवल छह महीने में परमात्मा को पा लिया। उसका एकमात्र कारण था तन्मयता। उन्होंने वो छह महीने का समय भगवान में समर्पित कर दिया, अपने अस्तित्व को विसर्जित कर दिया। हमारे जीवन में सबसे बड़ी बाधा है हमारे होने की संवेदना। हम शेष रह जाते हैं। हम भगवान का नामस्मरण करते हुए हम अवशेष रह जाते हैं। हमारी वासना अलग हो जाती है, हमारी इंद्रियां, हमारा मन, हमारे प्राण, और उसके बाद फिर हम अपनी वासना के हिसाब से जीने लगते हैं। लेकिन भक्त प्रहलाद ने क्या किया, अपने जीवन को ही भगवान की साधना बना दी। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इस मंत्र में अपने संपूर्ण जीवन को डाल दिया, इस मंत्र में डाल दिया, मंत्रमय संपूर्ण जीवन बन गया। आप ध्रुव के सामने नारायण इसके अलावा कुछ भी नहीं था। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। पांच वर्ष की उम्र है भक्त प्रहलाद की। हिरण्यकश्यपु के पुत्र हैं वो। बाल्यकाल से ही भगवान के प्रति अगाध प्रेम, नारायण बचपन से ही प्रेम था उनका। वो बचपन से प्रेम कहां से आया? नारद जी महाराज जी बच्चों से बहुत प्रेम करते हैं, क्योंकि अध्यात्म की जो साधना है ना, वो बचपन से ही शुरू होनी चाहिए। हमारे गुरुकुल के बच्चे हैं, ये आदिवासी बच्चे हैं, अभी पच्चीस बच्चे हैं, अगले साल हम पचास करेंगे इनको।
अब यहाँ साधु महात्माओं के मध्य में रहते हैं, इनके अंदर ये त्याग, तप, समझ, आगे बढ़ने की भावना, सदाचार, शिष्टता, समाज के प्रति उत्तरदायित्व, सेवा की भावना, सारी चीजें पैदा हो गई, क्योंकि बाल्यकाल से ही इस मार्ग पर चल रहे हैं। आपकी स्लेट है, उसके ऊपर आप जो लिखो नारायण, बहुत स्पष्ट रूप से आप लिख सकते हो, लेकिन वो गंदी वो मैली हो तो आप उस पर नहीं लिख सकते हैं। साधना का आरंभ बाल्यकाल में, गुरु मिले बाल्यकाल में, इसलिए बालकों को सबसे पहले गुरुमुखी बनाना बहुत जरूरी है। किसी भी अच्छे महात्मा से जोड़ देना चाहिए बच्चों को, मंत्र दीक्षा दिलवा देनी चाहिए और उसके मन में ये भाव पैदा कर लेना चाहिए, ये तुम्हारे गुरु, ये तुम्हारी परंपरा, ये तुम्हारा मंत्र, ये तुम्हारी साधना। अब वो बच्चा अपने जीवन में अनेकों प्रकार की शिक्षाएं लेता हुआ भी वो एक चीज याद रखता है, ये हमारा मंत्र, ये हमारी साधना। मां के पेट में प्रहलाद जी की मां का नाम था कयाधु, उसके पेट में थे जब प्रहलाद नारद जी महाराज मिले और नारद जी महाराज जी ने उनको मंत्र दिया। नारायण मां को मंत्र दिया था, उनको मालूम था इसके पेट में बच्चा है, और वो बच्चा भी सुन रहा था मां के पेट वाला, इतना वो शक्तिशाली बालक था। मां के पेट में ही उन्होंने मंत्र दीक्षा ले ली नारायण, और यही मंत्र था नारद जी महाराज जी का, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। और वो मां के पेट में जप कर रहे थे, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आज जब वो पैदा हुए तो उनको दोबारा कोई गुरु नहीं मिला। होश में आया, सबसे पहला नाम उन्होंने यही लिया, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। मां को तो समझ में नहीं आई बोल क्या रहा है। हमारे सनातन संस्कृति में बच्चे के जीभ पर लिखा जाता है ओम, क्योंकि पहला जब उच्चारण करे वो नारायण तो भगवान का नाम, मंगलम भगवान विष्णु, शब्द का आरंभ, बोलने का आरंभ जब करे तो ओम से, ओम से करे। इसलिए उसके जिह्वा के अग्रभाग पर लिखा जाता है चांदी के सीख से ओम।
अनिमित्ता भागवती, बाहर का कोई निमित्त नहीं था, बाहर की कोई शिक्षा नहीं थी नारायण, स्वाभाविक जन्मजात, वो पैदा होती भगवान के भक्त। लेकिन ये उनके पिता को हिरण्यकश्यप को मान्य नहीं था। वो सोच रहे थे कि भगवान का नाम क्यों ले रहा है, सबसे बड़ा तो मैं हूं। वो अपने आप को भगवान समझता था, क्योंकि भगवान के सारे लक्षण उसके अंदर दिखाई दे रहे थे। मैं भगवान के लक्षण क्या है? नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः अच्छेद्यो मदाह्यो य अक्लेद्यो शोष्य एव च। आपके भगवान का जो लक्षण है ना, वो यही तो है, वो किसी भी शस्त्र से मिटता नहीं है, कटता नहीं है, पानी से भींगता नहीं है, आग से आग से जलता नहीं है। और हिरण्यकश्यपु ने ब्रह्मा जी की तपस्या करके वर प्राप्त कर लिया था, मैं दुनिया के किसी शस्त्र से नहीं मरूं, अस्त्र से नहीं मरूं, ऊपर से नहीं मरूं, नीचे नहीं मरूं, इधर नहीं मरूं, उधर नहीं मरूं, अंदर न मरूं, बाहर न मरूं, दिन में न मरूं, रात में न मरूं, न मनुष्य से न मरूं, न पशु से न मरूं। और उन्होंने सोच लिया था कि मैं अजर अमर हो गया। तो भगवान की डेफिनेशन क्या है, भगवान की परिभाषा क्या है? अजर अमर। और ब्रह्मा जी से उन्होंने आग में जला के मारने का प्रयत्न किया, उसको हिमालय के हिमाच्छादित प्रदेशों में जाके खत्म करने की कोशिश की, डुबो के मारने की कोशिश की, वो नहीं मरे। जलाने की कोशिश की, नहीं जले। वहां के सारे लोग सोच रहे थे कि ये बालक कोई अद्भुत हैं, बहुत शक्तिशाली। उनके बड़े बड़े मंत्री लोग भी सोचते थे कि ये बालक तो बड़ा अद्भुत लगता है, बड़े बड़े शस्त्रों से भी वो मर नहीं रहा है, इसका मतलब कि ये कौन है, बालक कौन है। लेकिन आश्चर्य की बात, ये आश्चर्य हिरण्यकश्यपु के मन में कभी नहीं था। आप कल्पना करो, हमारे इन पच्चीस आदिवासी बालकों में ऐसा एक बालक आपको दिखाई दे, उसको कितना भी पटको उसका हाथ पैर ही नहीं टूटे, उसको आग में भी झोंको लेकिन वो जले ही नहीं, उसको ऊपर पुल से नीचे गिरा दो उसको कुछ भी कुछ भी ना हो उसको, तो आप क्या बोलोगे? ये तो बड़ा चमत्कारी बालक है। आप सारे लोग तो मेले के सारे लोग उसको प्रणाम करने के लिए आएंगे, यहाँ जय हो जय हो, ये कोई देवता पुरुष है। ये बहुत बड़ा चमत्कार मालूम पड़ता लोगों को। प्रहलाद बहुत बड़े चमत्कारी बालक थे। क्या इससे बड़ा क्या चमत्कार हो सकता है? ये आग से जला रहे लेकिन वो जल नहीं रहे हैं, और जो जलाने की कोशिश कर रहा है वो जल जा रहा है, जो डुबोने के लिए जा रहा है वो डूब रहा है, लेकिन प्रहलाद नहीं डूब रहे हैं। ये कितना बड़ा चमत्कार। लेकिन हिरण्यकश्यपु ने इस चीज को कभी चमत्कार नहीं समझा। क्यों? वो सोच रहा था कि ये तो जेनेटिक है, वंशानुगत हैं, ये सारी चीजें मेरे अंदर हैं, और ये मेरा बेटा होने के कारण मेरे अंदर की सारी चीजें इसके अंदर चली गई है। वो सोच रहा था दुनिया की कोई ताकत मेरे को जला नहीं सकती, ये ताकत मेरे अंदर है और ये मेरा बेटा बना है, इसलिए ये ताकत भी मेरे इसके अंदर चली गई है। जैसे मैं अजर अमर हूं वैसे उसका अंश मेरा बेटा होने के कारण इसके अंदर गई, मेरी ताकत ही इसके अंदर आ गई है। इसमें क्या चमत्कार? और इसके लिए कोई चमत्कार नहीं था नारायण, क्योंकि सारी चीजें इसके अंदर थी। भयभीत था वो, भयभीत था, और उन्होंने त्याग कर दिया, भक्त प्रहलाद का त्याग कर दिया। इतना वो भयभीत था नारायण। गुरुकुल में भेज दिया उन्होंने, गुरुकुल में रहने लगे प्रहलाद, पांच वर्ष का बालक है। लेकिन अच्छे लोग जहां भी रहते हैं ना वो अच्छाइयां फैलाते हैं, और बुरे लोग जहां भी रहते हैं वहां बुराइयां फैलाते हैं। आप अच्छे हैं तो आप कचरा फैलाओगे नहीं, आप कचरा समेट लोगे। आपका कमरा, आपका बरामदा, आपका आंगन, आपका मोहल्ला स्वच्छ होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए। आपको यहां वहां गंदगी नहीं फैलानी चाहिए नारायण। बोलिए सच्चिदानंद भगवान
भवानी की जय।
सच्चिदानंद भगवान की जय। एक दिन भक्त प्रहलाद अपने अनेकों बालकों के मध्य में वो बैठे थे और उन्होंने एक बहुत गहरी बात बोली। नारायण, बच्चों के बीच में एक बच्चा बोल रहा है, बच्चों को एक बच्चा ज्ञान का उपदेश कर रहा है। ओहो, बहुत गहरा उपदेश है। कौमारम आचरेत प्राज्ञो धर्मान भागवतानिह दुर्लभम मानुषं जन्म तदप्यध्रुवमर्थदम तत्प्रयासो न कर्तव्यो यत आयुर्व्ययः परम न तथा विन्दते क्षेमं मुकुंद चरणाम्बुजम। उन्होंने अपने बच्चों को कहा, अपने साथियों को, मित्रों को, चलो बच्चों हम भगवान का भजन करते हैं। आज सारे बालक मिल करके भगवान का भजन कर रहे हैं। नारायण, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे,
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे,
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम
हरे राम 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 हरे हरे,
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
जय हो।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna
ताली बजाते हुए।
Krishna Krishna Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare,
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hari बोल। जय हो। Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare,
Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Hari
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram
जय हो।
Ram Ram Hare Hare
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
बोलिए सच्चिदानंद भगवान
भगवान की जय,
भागवत भगवान की, वृंदावन धाम की जय।
निकी जय, जय श्री राधे।
जय श्री कौमार आचरेत प्राज्ञो धर्मान भागवतानि दुर्लभं मानुषं जन्म तदप्यध्रुवमर्थदम्। पांच वर्ष का बालक प्रहलाद अपने साथी मित्रों को ज्ञान की शिक्षा दे रहे हैं। कितना आश्चर्य है। पांच वर्ष का बालक अपने साथियों को बोल रहा है, कौमारम आचरेत प्राज्ञो, हे बुद्धिमान बालकों, बाल्यकाल से ही स्वधर्म का आचरण करना चाहिए, बाल्यकाल से ही भगवान का भजन करना चाहिए, क्योंकि मनुष्य जन्म बड़ा दुर्लभ है।
आप बाल्यकाल से शिक्षा नहीं ग्रहण करोगे तो बाद में आपका मन उन शिक्षाओं को ग्रहण करने में समर्थ नहीं रह पाएगा। बाल्यकाल के संस्कार बड़े गहरे होते हैं। आदमी सोचता है कि हम बूढ़े होंगे तो भगवान का भजन करेंगे, ये कोई उम्र भगवान का भजन करने की है, ऐसा सोचता है आदमी है। लेकिन बड़ा होने के बाद वो क्या करेगा? बूढ़े होने के बाद आप क्या करोगे? आप बूढ़े हो जाओगे तो बूढ़े का मतलब क्या होता है मालूम है आपको? बूढ़ा माने रिटायर, बूढ़ा माने आपकी सारी इंद्रियां, मन, सारी शक्तियां खत्म हो चुकी हैं या खत्म होने को है। जब आपका शरीर ही आपको साथ नहीं देगा बुढ़ापे में, तो आप बुढ़ापे में क्या प्राणायाम करोगे, क्या ध्यान साधना करोगे, क्या रीढ़ की हड्डी सीधी करके बैठ पाओगे? आपके घुटने जवाब दे चुके होंगे तो क्या हिमालय चढ़ोगे? क्या आप गंगा मैया के बीच में जाके दस बीस डुबकियां लगा पाओगे? ये हमारे गुरुकुल के बालक जाते हैं त्रिवेणी, और वहां इतना घंटों नहा के आते हैं, घंटों नहा के आते हैं, पचासों डुबकियां लगाते हैं। ये माँ के नाम की, ये भाई के नाम की, ये बहन के नाम की, ये बकरी के नाम की, ये गाय के नाम की, गाय के नाम से भी डुबकी लगा लेते हैं। <laughs> वहां डुबकी लगा करके गंगा मैया से बोलते हैं हमारी गाय ठीक रहे, एक डुबकी गाय के नाम की लगा दे। इनको कुछ भी नहीं होता क्योंकि शरीर बहुत मजबूत है। आप बूढ़े, एक डुबकी बहुत हो गई, एक डुबकी लगाई और दूसरे डुबकी में तो छलांग मार के बाहर। <laughs> राम नारायण बहुत जरूरी है। युवावस्था से, बाल्यकाल से ही भगवान का भजन करना चाहिए। और युवावस्था से भगवान का भजन करोगे ना तो बुढ़ापे में भी भगवान का भजन होगा। हमारे गुरुदेव पहाड़ी बाबा मलुक पीठाधीश्वर जी महाराज, राजेंद्र दास जी मलुक पीठाधीश्वर, हमारे बड़े गुरु भाई, हम दोनों साथ साथ सानिध्य में रहे, गुरुदेव के सानिध्य में। पहाड़ी बाबा वो एक बात कई बार सुनाते थे। वो कहते थे भजन करो भजन करो, बुढ़ापे में बड़ा मजा आएगा, ऐसा बोलते थे। आप भजन करो बुढ़ापे में बड़ा मजा आता है, बोलते थे, बुढ़ापे में मजा आता है। जवानी में भजन करोगे तो बुढ़ापे में मजा आता है।
बुढ़ापे में इसलिए मजा आता है क्योंकि जवानी में आपने भजन किया है नारायण। आओ मन को सधा साधा, आत्मनियंत्रण को पाया आपने, ओहो अब तो बड़ा आनंद आएगा। न तत्प्रयासो कर्तव्यो यत आयुर्व्यया पर। बोले संसार के किसी भी काम में आपको बहुत बड़ा श्रम करने की जरूरत नहीं है। ये जो भी चीजें हमारे पास है ना, वो बिना श्रम, बिना परिश्रम। आपके अंदर संसार है, जलन है, घृणा है, ईर्ष्या है, द्वेष है, काम है, क्रोध है। अच्छा, इसको पाने के लिए आपको कुछ करना पड़ा क्या? आपको अंधकार जलाने की जरूरत नहीं, प्रकाश जलाना पड़ता है। आप अंधेरे को नहीं जलाते हो, दिया जलाते हो। और दिया जलाने के लिए आपको बहुत सारी चीजें चाहिए, माचिस चाहिए, तेल चाहिए, बाती चाहिए, जलाने वाला चाहिए, दिया चाहिए। उसके बाद आप एक दिया जला सकते हो, लेकिन अंधेरे क्यों जलाना हो तो कोई जरूरत नहीं है, सहज प्राप्त है। अंधेरे की तरह अज्ञान हमारे अंदर सहज है। हम कब से अज्ञानी है मालूम नहीं है, किसने आपको अज्ञानी बनाया ये भी मालूम नहीं है। सारा पुरुषार्थ अज्ञानी बनने के लिए, बनाने के लिए नहीं है, ज्ञानी बनाने के लिए। काम कब से प्राप्त है? क्रोध की कोई शिक्षा ली है क्या हमने? काम की किसी ने भी शिक्षा नहीं ली, क्रोध की किसी ने भी शिक्षा नहीं ली। और सबसे ज्यादा अच्छा क्या करते हो आप? यही तो करते हैं, बिना सीखी हुई चीज। आपको क्रोध करना किसी ने सिखाया नहीं, मां ने ना बाप ने, किसी ने भी। और जो सीखा नहीं है उसमें आप बहुत एक्सपर्ट हैं। दुनिया की सारी शिक्षाएं बोलती हैं क्रोध मत करो, काम का अतिक्रमण करो, सहनशील बनो, संयमी बनो। लेकिन जो बाकी धाराएं हमारे जीवन में है नारायण, वो बड़ी ही सहज स्वाभाविक रूप से हमारे अंदर हैं। इसीलिए नारद जी महाराज जी ने अपने बच्चों को बोला, बच्चों अज्ञान के लिए कोई श्रम नहीं है, सारा परिश्रम ज्ञान को पाने के लिए है।
काम के लिए कोई परिश्रम नहीं है, काम से ऊपर उठने के लिए परिश्रम है। क्रोध को पाने के लिए कुछ करना नहीं होता है, क्रोध से अपने मन को ऊपर उठाने के लिए पुरुषार्थ करना पड़ता है। सारा पुरुषार्थ आध्यात्म में ही सफल है। संसार में तो बिना किए ही ये सारी चीजें मिल जाती हैं। भजन करो, भगवान का भजन करो। सारे बालक मिलकर भगवान का भजन करने लगे। नारायण हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि। वो गुरुकुल के हजारों बालक, सारे बालकों के हाथ ऊपर हैं और सबसे सबसे प्रिय बालक प्रहलाद सबके बीचों बीच में आरो हजारों बालक हाथ ऊपर उठाकर भजन कर रहे हैं भगवान का। हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। आरो गोल गोल घूम रहे थे, हरि बोल। अब होश में नहीं है, समाधि जैसी स्थिति है। हरि बोल हरि बोल हरि बोल, समाधि जैसी स्थिति है। वो आवाज सुनी बड़े लोगों ने, बूढ़ों ने, ये आवाज कहां से आ रही है, हरि बोल हरि बोल। दौड़ पड़े, देखा सारे गुरुकुल के विद्यार्थी मिलकर भगवान का भजन कर रहे थे, हरि बोल। शंडामर्क शिक्षक थे गुरुकुल के, शंडामर्क के बच्चे भी भक्त प्रहलाद के साथ भगवान का भजन कर रहे थे। शंडामर्क सोच रहे थे अभी तक तो अकेला भजन कर रहा था ये, लेकिन अब तो ये सारे बच्चे मिलकर के भजन कर रहे, अब हमारा क्या होगा, अब हम हिरण्यकश्यपु को जवाब क्या देंगे। दौड़े दौड़े पहुंचे और हिरण्यकश्यपु के पास जाके बता दिया, राजन जल्दी चलो, हमारा दोष नहीं है, इन्होंने तो हमारे बच्चों को भी बिगाड़ दिया है, भगवान का भजन कर रहा है वो। हिरण्यकश्यपु वहां आया, देखा नारायण, आश्चर्यचकित हो गया, इसको कोई भय ही नहीं है, अभय निर्भय होकर के वो भगवान का भजन कर रहे थे, हरि बोल हरि बोल हरि बोल। वो निर्भय होकर के भगवान का भजन करने लगे नारायण।
दौड़ करके हिरण्यकश्यपु ने हाथ पकड़ा उसका, प्रहलाद का, और हाथ पकड़ करके कहा, क्यों रे दुष्ट दुरात्मा, क्या तुमको मेरा भय नहीं लगता है? जिसका तुम भजन करते हो वो कहाँ है? मैं अभी तुमको मार डालूंगा, वो कहाँ है तुमको बचाने वाला? बहुत ही प्रेम से <clears throat> और निर्भय भाव से उत्तर दिया भक्त प्रहलाद ने। नारायण बहुत प्रेम से उत्तर दिया नारायण उन्होंने, मेरा श्री हरि हर जगह पर है। ऐसी कौन सी जगह है जहां पर मेरा श्री हरि नहीं है? वो आपके अंदर भी है, मेरे अंदर भी है, कण कण में वो प्रभु कण कण में है। आहा। उन्होंने पूछा, क्या इस खंबे में है? भक्त प्रहलाद ने कहा, हाँ गुरुदेव, हाँ पिताश्री, ये खंबे में भी है। ये कितना बड़ा संघर्ष है। आज हिरण्यकश्यपु दिखाना चाहता है ईश्वर नहीं है, और अनुभव से कह रहे भक्त प्रहलाद भगवान है। वो सिद्ध करना चाहता है, खंबे को तोड़ के दिखा देना चाहता है इसके अंदर भगवान नहीं है। और भक्त प्रहलाद कह रहे नहीं, इसके अंदर भगवान है। अब कौन सी किसकी बात सत्य है? भक्त प्रहलाद कह रहे हैं वो सत्य है, हिरण्यकश्यपु कह रहे हैं वो सत्य है। इसकी जिम्मेदारी अब भगवान के ऊपर पड़ी। नारायण भगवान सोच रहे थे, यदि सचमुच इसने खंबा तोड़ा और इसमें यदि भगवान नहीं निकले तो मेरे भक्त की बात झूठी होगी और इसका नास्तिकतावाद आस्तिक के ऊपर भारी पड़ेगा। इसलिए आज भगवान श्याम सुंदर नारायण स्वयं सोच रहे थे, मैं प्रकट होऊंगा, नहीं होने के बाद भी मैं प्रकट होऊंगा, क्योंकि मेरे भक्त ने बोला है इस खंबे के अंदर भी है।
एक बुका मारा, हिरण्यकशिपु ने उस खंबे को तोड़ा और वो दिखाना चाहता था इसके अंदर नहीं है, तू भरोसा मत कर। लेकिन आश्चर्य की बात, उस खंबे के अंदर भगवान, अंदर से भगवान प्रकट हो गए। बोलिए नरसिंह भगवान की, नरसिंह भगवान की। बहुत विचित्र सा रूप था उनका, आधा नर आधा सिंह। देखा उन्होंने, बड़ा विचित्र सा प्राणी, उन्होंने पकड़ने की कोशिश की, लेकिन वो तो भगवान थे नारायण। दोनों में बहुत बड़ा संघर्ष हुआ। भगवान ने पकड़ा और पकड़ करके दरवाजे में ले आए, और जो जो ब्रह्मा ने उसकी उसको वर दे के सशक्त बनाया था, वो सारे वर पूरे कर दिए भगवान ने। हिरण्यकशिपु सोच रहा था कि कोई ऊपर मरेगा या तो कोई नीचे मरेगा, लेकिन कोई ऊपर भी ना मरे और नीचे ही ना मरे तो फिर मरेगा कहां? वो मरेगा ही नहीं। गणित था उसका, अपना गणित था। आदमी हमेशा अपने गणित से चलता है और जब वो फंसता है ना तो वो अपने ही गणित से फंस जाता है। वो सोच रहा था कि कोई मरेगा तो या तो दिन में मरेगा या तो रात में मरेगा। आज जब वो दिन में ही नहीं मरे और रात में ही नहीं मरेगा तो मरेगा कब? या तो अंदर मरेगा या तो बाहर मरेगा। आज तक आदमी ऐसा नहीं मिला होगा आपको कि जो अंदर न मरे बाहर न मरे, ऐसा कभी हो? या तो अंदर मरे या तो बाहर मरे, और कोई अंदर नहीं मरे बाहर नहीं मरेगा तो मरेगा कहां? अमर होगा, अमर। सारे गणित अपने थे और वो भगवान ने सारी प्रतिज्ञाएं पूरी भी कर दी। नारायण, संध्या का समय था, दरवाजे के ऊपर भगवान बैठ गए और भगवान ने कहा, देखो मैं मैं पशु हूं कि मनुष्य हूं? न पशु न मनुष्य। दरवाजे में है, न अंदर न बाहर, ऊपर नीचे गोद में लिए हैं। सारी प्रतिज्ञाएं पूरी कर दी और भगवान ने हिरण्यकश्यप का उद्धार कर दिया। बोलिए सच्चिदानंद भगवान,
भगवान की जय, भगवान की जय।
सच्चिदानंद भगवान। भगवान को अवतार ग्रहण करना पड़ा नारायण। ओहो, कितना महान वो बालक, पांच वर्ष की उम्र और उसकी ऐसी अद्भुत साधना, भगवान के प्रति अगाध प्रेम प्रवाह, और वो तन्मयता से परमात्मा को पुकार रहे थे, तन्मयता से, हृदय से।